मैं Chandigarh Chandigarh प्रशासन के सभी कर्मचारियों को एक शुभ समाचार भी देना चाहता हूं कि आज से चंडीगढ़ प्रशासन के सभी कर्मचारियों की सेवा की शर्तों को केंद्रीय सिविल सेवाओं के साथ जोड़ने का निर्णय भारत सरकार ने।
नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। लगभग 500 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात देने रविवार को सिटी ब्यूटीफुल यानी चंडीगढ़ पहुंचे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एक ऐसा ऐलान कर दिया है जिसको लेकर के हंगामा हो गया है। जी हाँ, उन्होंने चंडीगढ़ प्रशासन के हज-, हजारों कर्मचारियों को एक बड़ा तोहफा भेंट किया है कि 1 अप्रैल से वहां पे सेंट्रल सर्विस रूल लागू हो जाएगा। इससे कर्मचारियों को क्या फ़ायदा होगा और हंगामा क्यों हो रहा है, इस पे करेंगे बात। अमित शाह ने कहा कि वो चंडीगढ़ प्रशासन के सभी कर्मचारियों को शुभ समाचार देना चाहते हैं कि चंडीगढ़ प्रशासन के कर्मचारियों की सेवा शर्तों को केंद्र के सेवा नियमों के साथ जोड़ने का फैसला लिया गया है। इससे कर्मचारियों को लाभ होगा की मांग काफ़ी दिनों से चल रही थी। यूटी प्रशासन ने साल 2020 में तीन मुद्दों पर कानूनी राय मांगी थी। इनमें से एक पंजाब सेवा नियम को मानने को लेकर था, दूसरा यह ये था कि क्या ऐसा हो सकता है कि प्रशासन पंजाब सेवा नियम को ही माने, तीसरा ये था कि क्या केंद्रीय सेवा नियम को लागू किया जा सकता है। अड़चन ये आ रही थी कि उन्नीस सौ बानवे में चंडीगढ़ ने केंद्रीय कैबिनेट से पास होने के बाद पंजाब सेवा नियम को अपनाया था। प्रशासन ने इस कानूनी राय को दिल्ली भेज दिया था कि जो चाहे फैसला करे, गृह मंत्री पे सब कुछ छोड़ दिया गया था। यानी कि जिस चंडीगढ़ में अभी तक पंजाब सेवा नियम लागू था उसकी जगह पे अब केंद्रीय सेवा नियम लागू होगा। ये फैसला केंद्रीय गृह मंत्री ने कर लिया है और इसी का ऐलान उन्होंने किया। अब जानते हैं कि इससे कर्मचारियों को क्या फ़ायदा होगा। कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति की उम्र 60 वर्ष हो जाएगी, जो अभी तक अंठावन वर्ष थी, और शिक्षा के क्षेत्र में है उनकी जो है पैंसठ साल हो जाएगी। शिक्षकों को सफ़र करने के लिए भत्ता मिलेगा लगभग चार हज़ार रुपये महीना। पे स्केल और डीए केंद्र कर्मचारियों के बराबर मिलेगा। स्कूलों में अब उप प्रधानाचार्य का पद होगा, इसमें वरिष्ठता के आधार पर नियुक्ति होगी। महिला कर्मचारियों को चाइल्ड केयर के लिए दो साल की छुट्टी मिलेगी। कक्षा बारहवीं तक दो बच्चों के अभिभावकों को शिक्षा भत्ता मिलेगा। अब बात विवाद की। अमित शाह की इस घोषणा पर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia ने ट्वीट करके चुटकी ली। उन्होंने कहा कि BJP पंजाब में आपके बढ़ते कदमों से डर गई है। जब पंजाब में कांग्रेस का शासन था तब शाह ने चंडीगढ़ की शक्तियां नहीं छीनी, लेकिन जैसे ही पंजाब में आपने सरकार बनाई तो गृह मंत्री ने इस कदम का ऐलान कर दिया, क्योंकि भाजपा आपके बढ़ते कदमों से डरी हुई है। इस तरह से अन्य राजनीतिक दल और राजनेता भी मिलीजुली प्रतिक्रिया दे रहे हैं, लेकिन चूंकि कर्मचारियों का फायदा हो रहा है इसलिए कर्मचारी खुश हैं। स्वाभाविक सी बात है कि राजनीतिक फैसलों और प्रशासनिक फैसलों में समय का बहुत महत्व होता है। जिस समय अमित शाह ने इस फैसले का ऐलान किया है वो राजनीतिक रूप से बहुत ही क्रूशियल है। दिल्ली में भी आप देख रहे होंगे कि एमसीडी के एकीकरण को लेकर के किस तरीके से आप रिएक्ट कर रही है, ठीक उसी तरीके से इस फैसले को भी लेकर के उसका रिएक्ट करना सब कुछ बयां कर रहा है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए Inkhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।